हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है BEST IN MARKET के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल BEST IN MARKET को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ याद से इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहीं अगर आप trading करना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे चैनल वायरल हिंदी टीवी को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। अब दोस्तों, आपके दिमाग में ये सवाल उठता होगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना क्यों जरूरी है, तो आप देख सकते हो मैंने कल ही आपके साथ दो स्टॉक्स के ऊपर वीडियो शेयर की थी, जिसमें पहला था मेट्रो ब्रांड और दूसरा था ऊर्जा ग्लोबल। मैंने मेट्रो ब्रांड वाले में बताया था कि कुछ बड़ा धमाका होने वाला है और ऊर्जा ग्लोबल में बताया था कि सत्यानाश हो गया। तो अब हम एक नज़र दोनों ही स्टॉक्स पर डाल लेते हैं। आप देख सकते हो आज के दिन मेट्रो ब्रांड का जो रिजल्ट है उसके आने के बाद से जो शानदार तेजी आपको देखने को मिली है वो ऑलमोस्ट सीधे सीधे बीस परसेंट की तेजी देखने को मिली है। तो अगर कल आपने मेरा वीडियो देखा होता तो आज आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट मेट्रो ब्रांड में देखने को मिल सकता था। वहीं दोस्तों, अगर दूसरे स्टॉक की बात करें तो ऊर्जा ग्लोबल, यहाँ पर मैंने आपको अपने वीडियो में बहुत क्लियरली बताया था कि आज के दिन आपको लोअर सर्किट देखने को मिल सकता है और एग्जैक्टली आज के दिन आपको लोअर सर्किट देखने को मिल गया। अगर आपने ये दोनों स्टॉक्स को मिस कर दिया है तो कोई बात नहीं, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं HAPPIEST MINDS के ऊपर। अब अगर हम हैप्पीएस्ट माइंड के प्राइस की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो वो थर्टीन हंड्रेड थर्टी सिक्स रुपीज़ के आसपास में चल रहा है। और अगर ये स्टॉक आपके पास भी है तो आप मुझे कमेंट में ये जरूर बताइएगा कि आपने किस प्राइस पे इस स्टॉक को खरीद के रखा है। अगर हम पिछले एक साल में मिलने वाले रिटर्न्स को देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऑलमोस्ट 263% का रिटर्न आपको हैप्पीएस्ट माइंड में देखने को मिला है। वहीं अगर हम इसमें मैक्सिमम रिटर्न की बात करते हैं तो 273% का इसमें मैक्सिमम रिटर्न देखने को मिला है। ये कंपनी हाल ही में लिस्ट हुई है, 18 सितंबर 2020 को लिस्ट हुई है और इतने कम समय के अंदर इतना शानदार रिटर्न्स अपने शेयर होल्डर्स को देना काफी बड़ी बात है इस कंपनी के लिए। यहाँ पर दोस्तों आपके लिए एक और इंपॉर्टेंट चीज ये निकल के आती है, देख सकते हो जब से कंपनी लिस्ट हुई है यहाँ से कंपनी लगातार ऊपर जाती गई और यहाँ पर आने के बाद भी कंपनी में कोई शार्प करेक्शन देखने को नहीं मिला है। एग्जैक्टली कंपनी अभी यहाँ पर एक कंसोलिडेशन फेज में जा चुकी है और यहाँ पर आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किसी भी स्टॉक में अगर रैली होती है तो वो स्टॉक अपने आप को दो तरह से करेक्ट करने की कोशिश करता है। या तो प्राइस करेक्शन होगा, उसमें जो प्राइस होगा वो काफी तेजी से नीचे आएगा, या तो फिर टाइम करेक्शन होगा। ये मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में आपके साथ ऑलरेडी शेयर किया हुआ है। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो ये स्टॉक है यहाँ पर टाइम करेक्शन में चला गया है। तो फाइनली इस स्टॉक का टाइम करेक्शन अब खत्म होने वाला है। तो इसलिए आपके साथ मैं हैप्पीएस्ट माइंड का चार्ट शेयर करूंगा, बेस्ट बाइंग लेवल बताऊंगा इसमें, लेकिन उससे पहले कंपनी के कुछ फंडामेंटल्स को जान लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हो मैंने स्क्रीनर वेबसाइट खोल रखी है और हैप्पीएस्ट माइंड का शेयर आपको करंट मार्केट प्राइस यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा थर्टीन थर्टी नाइन का। नाइनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड सिक्सटी करोड़ का मार्केट कैप है कंपनी का। वहीं अगर आरओसी की बात करें तो बहुत शानदार आरओसी देखने को मिल रहा है थर्टी फोर पॉइंट फाइव परसेंट का। वहीं अगर हम आरओई की बात करें तो ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट का आरओई देखने को मिल रहा है। वहीं अगर स्टॉक के पी की बात करें, मतलब प्रॉफिट टू अर्निंग रेशियो की बात करें तो आपको वन ट्वेंटी वन का देखने को मिल रहा है। थोड़ा सा हाई है, लेकिन कंपनी ऑलरेडी काफी अच्छे रिटर्न जनरेट करने के बाद भी प्राइस करेक्शन नहीं दिखा रही है, तो इसलिए हम लोग इसमें इन्वेस्टमेंट के बारे में प्लान कर सकते हैं। अब अगर हम कंपनी के अबाउट सेक्शन को चेक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो कंपनी का हेडक्वार्टर है वो आपको बैंगलोर में देखने को मिल रहा है। वहीं कंपनी जो ऑपरेट करती है वो यूएस, यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और मिडिल ईस्ट में ऑपरेट करती है। इसी के साथ कंपनी के पास एक और प्लस पॉइंट ये है कि जो कंपनी की रैंकिंग है वो है फोर्थ अपनी IT services में। अब जैसे कि आपको पता होगा कि ये कंपनी 2020 में स्टॉक मार्केट में लिस्ट हुई है और उसके बाद से इसमें इतना अच्छा परफॉर्मेंस देखकर आपको इस कंपनी के ऊपर और भी ज्यादा भरोसा बढ़ जाएगा। कंपनी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में काम करती है, ब्लॉकचेन में, क्लाउड में, डिजिटल प्रोसेस में, इंटरनेट ऑफ थिंग्स में।
तो ये सारी चीज़ें देखकर आपको समझ में आ गया होगा कि कंपनी काफ़ी शानदार प्रोफाइल मेंटेन करके रखी है। लेकिन यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कंपनी रोबोटिक्स और ड्रोन्स में भी काम करती है, सिक्योरिटी में भी काम करती है, वर्चुअल ऑगमेंटेड रियलिटी में भी काम करती है। और हाल ही में दोस्तों आपने मेटावर्स नाम जरूर सुना होगा, जो कि फेसबुक का नाम चेंज होकर मेटावर्स कर दिया गया है। वहाँ पर भी इन सब चीज़ों का काफ़ी ज़्यादा यूज होने वाला है, तो उससे भी कंपनी को काफ़ी ज़्यादा बड़ा फायदा हो सकता है इन फ्यूचर। उसी के साथ दोस्तों इस कंपनी के लिए एक और प्लस पॉइंट ये है कि इस कंपनी के जो एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है अशोक सूता जी, वो पहले माइंडट्री कंपनी के फाउंडर और चेयरमैन हुआ करते थे। उसके पहले उन्होंने विप्रो में काम किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो इनके फाउंडर है उनके पास ऑलरेडी आईटी सर्विसेज की काफी ज्यादा तगड़ा एक्सपीरियंस है और काफी बड़ी कंपनी के साथ उन्होंने पहले काम किया हुआ है, तो जिस वजह से उनका जो विजन होगा वो इस कंपनी को काफी आगे लेकर जा सकता है। अब दोस्तों अगर कंपनी के प्रोज की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि कंपनी ने काफी शानदार अपने प्रॉफिट ग्रोथ को दिखाया है। ऑलमोस्ट 114% का सीएजीआर पांच साल के अंदर आपको देखने को मिला है। वहीं अगर आरओई की बात करें तो काफी अच्छा आरओई देखने को मिला है, तीन साल के अंदर ऑलमोस्ट 50% का रिटर्न ऑन इक्विटी आपको देखने को मिला है। वहीं दोस्तों अगर हम कॉन्स की बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि 33.35 टाइम्स ये स्टॉक अपनी बुक वैल्यू के ऊपर ट्रेड करता हुआ आपको नजर आ रहा है। अब जैसे कि आपको मैंने बताया कि ये कंपनी आईटी सर्विस की कंपनी है, तो इसके जो कॉम्पिटिटर होंगे वो भी आईटी सेक्टर के कंपनी होंगे। तो Mphasis, L and T, Tata Elxsi, Oracle, Coforge, Persistent System, Tanla platform, ये सारी कंपनी इसके पीयर कंपेटिटर्स के रूप में सामने आती हैं। अब दोस्तों अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट की बात करते हैं तो अगर हम सेल्स पर नजर डालते हैं तो आप देख सकते हो कंपनी के जो सेल्स है वो लगातार इंक्रीज हो रहे हैं, जिसकी वजह से ये समझ में आता है कि कंपनी फंडामेंटली काफी ज्यादा स्ट्रांग है। वहीं अगर हम कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट पर नजर डालते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है ये भी आपको लगातार ग्रो होता हुआ देखने को मिल रहा होगा। वहीं अगर हम कंपनी के प्रॉफिट और लॉस को ईयरली कंपेरिजन करते हैं तो अगर यहाँ पर भी आप नजर डालोगे तो देख सकते हो कि अगर मार्च 2021 की बात करें तो एक सौ इक्यानवे करोड़ का प्रॉफिट था कंपनी को। वहीं अगर मार्च 2020 की बात करो तो वहाँ केवल और केवल 97 करोड़ का था, तो ऑलमोस्ट 100 करोड़ का प्रॉफिट एक साल के अंदर कंपनी ने जनरेट कर लिया। तो ये देखकर हमें बहुत क्लियरली समझ में आता है कि कंपनी के जो फंडामेंटल्स है वो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। वहीं दोस्तों अगर हम एक नजर शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर भी डाल लेते हैं तो यहाँ पर भी आपको देखने को बहुत ही अमेजिंग चीज देखने को मिलेगी, क्योंकि प्रमोटर्स की होल्डिंग लगातार आप देख रहे हो कांस्टेंट है। वहीं अगर एफ की बात करूँ तो एफ की होल्डिंग भी ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, डी की होल्डिंग भी कांस्टेंट है, पब्लिक की होल्डिंग भी ऑलमोस्ट कांस्टेंट है और वहीं जो अदर्स की होल्डिंग है वो थोड़ी मोड़ी चेंज होते हुए आपको देखने को मिल रही होगी। अब दोस्तों फटाफट से बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम लोग HAPPIEST MINDS के चार्ट पर चले आते हैं। अब जैसे कि आप देख रहे हो कि ये स्टॉक काफी टाइम से एक लंबे कंसोलिडेशन के अंदर आपको देखने को मिल रहा होगा। ऑलमोस्ट जुलाई से लेकर के अभी 2022 जनवरी तक ये स्टॉक आपको एक कंसोलिडेटेड रेंज के अंदर देखने को मिल रहा है। तो इसमें जब भी मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा काफी फास्ट मोमेंटम देखने को मिलेगा, या तो ऊपर की तरफ या तो नीचे की तरफ। लेकिन यहाँ पर आपके लिए एक पॉजिटिव खबर है। अब जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि हमने कई सारी लाइन्स ड्रॉ करके रखी है, इन लाइन्स का क्या मतलब है, क्या बेस्ट बाइंग लेवल है, ध्यान से देखिएगा वीडियो को, बहुत क्लियरली समझ में आएगा। अभी के समय में दोस्तों जो स्टॉक का प्राइस चल रहा है वो ऑलमोस्ट तेरह रुपए के करीब में देखने को आपको मिल रहा होगा। अब यहाँ पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज ये निकल के आती है कि ये जो आप वॉलेट कलर की यहाँ पर एक लाइन देख रहे हो, ये एक तरह से सपोर्टिंग ट्रेंड लाइन की तरह मैंने ड्रॉ किया है। आप देख सकते हो कि कंटिन्यूअसली ये स्टॉक इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर सपोर्ट लेता हुआ ऊपर जा रहा है। तो इन केस ये स्टॉक इसी तरह से ऊपर चलता रहता है तो हमें यहाँ पर क्लियरली कह सकते हैं कि हमारा स्टॉक जो है वो एक तरह से अप ट्रेंड मूव में जा चुका है। तो अगर ये स्टॉक अप ट्रेंड मूव में है तो हमारे लिए रेजिस्टेंस कहाँ पर निकल के आ रहा है, तो आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर एक ब्लू लाइन ड्रॉ कर के रखी है। ये ब्लू लाइन का जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो है थर्टीन हंड्रेड एटी रुपीज़ का। जैसे ही ये स्टॉक आपको थर्टीन हंड्रेड एटी रुपीज़ के ऊपर निकलता हुआ देखने को मिलेगा, आपको इस स्टॉक में काफ़ी फास्ट मोमेंटम देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार कंटिन्यूअसली इसी जगह से ये स्टॉक रेजिस्टेंस लेता हुआ आपको नजर आ रहा है। तो इन केस जैसे ही ये थर्टीन एटी के लेवल को क्रॉस करेगा, इसमें एक फास्ट मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा। फिर हमारे लिए जो नेक्स्ट हर्डल निकल के आएगा वो होगा फोर्टीन फोर्टी का। तो यहाँ पर मैं बहुत क्लियरली नोट कर देता हूँ फोर्टीन हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ का लेवल। जैसे स्टॉक फोर्टीन हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ के लेवल तक पहुंचेगा, यहाँ पर फिर से आपको एक हर्डल देखने को मिलेगा और अगर इस हर्डल को ये स्टॉक क्रॉस कर लेता है तब ये स्टॉक आपको डायरेक्टली पंद्रह सौ साठ रुपये के लेवल पे देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर मैं मेंशन कर देता हूँ ये वाला लेवल भी पंद्रह सौ साठ रुपये का। तो यहाँ पर आपके सामने आपकी स्क्रीन पे सारे लेवल्स मैंने बहुत क्लियरली नोट कर दिए हैं, जिन्हें अगर आप ध्यान से देखो तो आपको ये क्लियरली समझ में आ जाएगा कि आपके स्टॉक में किस तरह की मोमेंटम आने वाले समय में हो सकती है। जहां इस स्टॉक का करंट मार्केट प्राइस अभी तेरह सौ तीस रुपए के करीब में चल रहा है, वहीं ये स्टॉक अगर आपको कहां पर तेरह सौ साठ रुपए के ऊपर निकलता हुआ दिखाई दे तब आप इसमें एक बाइंग पोजीशन इनिशिएट कर सकते हो। तो जो हमारा बेस्ट बाइंग लेवल निकल के आ रहा है वो आ रहा है तेरह सौ साठ रुपए का। यहाँ पर आपको एक चीज ध्यान देनी है कि तेरह सौ साठ रुपए के ऊपर आपके स्टॉक की क्लोजिंग प्राइस होनी चाहिए, उसके बाद ही इसमें अपनी एक बाइंग पोजीशन इनिशिएट कीजिएगा। वहीं दोस्तों अगर मैं शॉर्ट टर्म टारगेट की बात करूँ तो वो भी मैं यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ। जो शॉर्ट टर्म टारगेट हम लोग एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं इस स्टॉक में वो है पंद्रह सौ साठ रुपए का और ये एक से दो महीने के अंदर आपको देखने को मिल सकता है जैसे ये लेवल क्रॉस होगा। लेकिन उससे इंपॉर्टेंट चीज आपको इन लेवल्स पे भी नजर बनाकर रखनी है, तेरह सौ अस्सी रुपए पे और चौदह सौ चालीस रुपए पे भी। अब यहाँ पर एक चीज और आप ध्यान रखना कि जो पंद्रह सौ साठ रुपए का टारगेट हमारा है ये हमारा शॉर्ट टर्म टारगेट है, इसको आप लॉन्ग टर्म टारगेट मत समझना। तो अगर इस स्टॉक को आप लॉन्ग टर्म होल्ड करते हो तो मैं इस स्टॉक में छत्तीस सौ रुपए का टारगेट एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ। लॉन्ग टर्म का दोस्तों फिर से मैं आपको मतलब समझा दूं कि मेरा जो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव होता है वो होता है फाइव ईयर्स का। तो अगर आप फाइव ईयर्स तक इस स्टॉक को होल्ड करने के लिए सक्षम है तो आपको ये स्टॉक छत्तीस सौ रुपए तक जाते हुए देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों ये सारी बातें तो हो गई कि कहाँ पर आपको हर्डल है, कहाँ पर आपको बाय करना है, क्या आपका टारगेट होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर एक और हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज है और वो है हमारा स्टॉप लॉस। हमको अपने स्टॉप लॉस को कहाँ पर लगा के रखना है। दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हो कि मैंने एक रेड लाइन ड्रॉ करके रखी है, ये हमारा स्टॉप लॉस होना चाहिए। एक्चुअली जो हमारा स्टॉप लॉस निकल के आ रहा है ये आ रहा है ग्यारह सौ तीस रुपए का। अगर ये स्टॉक ग्यारह सौ तीस रुपए से नीचे निकलता हुआ आपको देखने को मिलता है तब इसमें काफी ज्यादा फास्ट डाउनवर्ड मोमेंटम स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि आप देख सकते हो कि स्टॉक काफी टाइम से एक कंसोलिडेशन रेंज के अंदर घूम रहा है। तो इससे आपको ये क्लियर हो गया होगा कि अगर आपने कहीं ऊपर पोजीशन बना रखी है तो आपके लिए स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस जो होना चाहिए वो होना चाहिए ग्यारह सौ तीस रुपए का। वहीं दोस्तों अगर आपने नीचे कहीं बाइंग करके रखी है और आप अभी इस कंसोलिडेशन में फंसे हुए हो तो भी आपको स्टॉप लॉस इसी को बनाकर रखना चाहिए, क्योंकि अगर ग्यारह सौ तीस रुपए के नीचे ये स्टॉक स्लिप होता हुआ आपको दिखता है तब इसमें वापस से एक फास्ट डाउनवर्ड मोमेंटम चालू हो जाएगा और आपके जितने भी प्रॉफिट्स है वो कम होना स्टार्ट हो जाएंगे। नो डाउट फंडामेंटली ये स्टॉक काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन फिर भी आपने अगर नीचे कहीं बाई किया है और आपको इतना अच्छा प्रॉफिट हो रहा है तो आप ये अपॉर्चुनिटी मिस मत कीजिएगा। वहीं दोस्तों जिन लोगों ने इस स्टॉक में एंट्री नहीं बनाई है वो तेरह सौ साठ रुपए के ऊपर जैसे ये स्टॉक क्लोजिंग देता है वो इसमें एक एंट्री बना सकते हैं और वहीं उनका इमीडिएट बेसिस पे जो टारगेट होगा वो होगा पंद्रह सौ साठ रुपए का। वहीं अगर वो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर लेते हैं तो तीन हजार छह सौ रुपए का टारगेट भी उन्हें देखने को मिल सकता है। I hope इस वीडियो में बताए हुए लेवल्स बहुत क्लियरली आपको समझ में आए होंगे। अगर आपके पास भी HAPPIEST MINDS का शेयर है तो आप मुझे कमेंट में ये जरूर बताइएगा कि आपने किस प्राइस पे कितने क्वांटिटी में बाय किया है। I think आपके सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर हो गए होंगे, लेकिन फिर भी अगर आपका कोई HAPPIEST MINDS से रिलेटेड डाउट है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद।